नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास itel vision 1 है या फिर आईटेल का कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप app lock kaise set kare सकते हैं। App lock की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे फ़ोन मास्टर का ऑप्शन दे रखा होगा, आप फ़ोन मास्टर पे क्लिक करेंगे, इस टाइप से ये ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आपको app lock का ऑप्शन दे रखा है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ये सजेस्ट कर रहा है कि आपको इन इन एप्लीकेशन को लॉक कर लेना चाहिए। आप अगर लॉक करना चाहते हैं तो इसको चेक मार्क रहने देंगे ब्लू कलर का, अदरवाइज़ अगर नहीं लॉक करना है तो इसको अनचेक कर देंगे ऐसे करके, और जो चेक मार्क करेंगे वही लॉक होगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं इन पांच चीज़ों को लॉक कर देती हूँ और प्रोटेक्ट पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे अपनी मर्जी का कोई भी आपको पैटर्न ड्रॉ करना है, जैसे ये वाला ड्रॉ कर देती हूँ मैं। इसके बाद दोबारा से ड्रॉ करना है, ये हो गया है और गॉट it setting पे क्लिक करेंगे और फ़ोन मास्टर के ऑप्शन को आप अलाउ कर देंगे यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ये लॉक लग चुका है। आप चाहो तो यहीं से आप इसको अनलॉक भी कर सकते हैं, ओके कर देंगे, ऐसे करके ओके कर देंगे, और आप चाहें तो इसको लॉक भी कर सकते हैं यहीं से। ठीक है, ये पांच चीज़ें लॉक हो गई है। अब यहाँ पे आपको और भी सेटिंग्स देखने को मिल जाती है, जैसे सिक्योरिटी क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप सिक्योरिटी क्वेश्चन, ये हाई प्रोटेक्शन के लिए होता है, जैसे कि आप कल को app lock वगैरह भूल जाते हैं तो इससे आप रिकवर कर सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पे आपका जो भी क्वेश्चन है आप इस पर क्लिक करके चूज़ कर सकते हैं और उसका आंसर सेट कर देंगे। ठीक है, और इसके बाद डन पे क्लिक कर देना है। तो ये सेट हो चुका है, या फिर अगर नहीं सेट हुआ है तो यहाँ पे आप सेट कर लेंगे दोबारा से और डन पे क्लिक कर देंगे। अब सेट हो चुका है। परमिशन रिक्वायर्ड पे आप क्लिक करेंगे तो इसको आप नोटिफिकेशन अलाउ करना है तो अलाउ कर सकते हैं नोटिफिकेशन, और इसका फ़ोन मास्टर ऑन कर देंगे, अलाउ कर देंगे। ठीक है, इसके बाद आप बैक कर लेंगे तो यहाँ पे इसके नोटिफिकेशन भी आपको रिसीव होने स्टार्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे जो जो एप्लीकेशन को आपने लॉक लगाया था पहले उसको आप खोलेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे लॉक मांग रहा है। तो जो भी आपका पैटर्न लॉक आपने सेट किया था या फिर कोई भी लॉक, वो आप ड्रॉ करेंगे तो देख सकते हैं ये खुल गया है। तो इस टाइप से आप app lock set कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।